इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Perlyn Lotion एक एंटीपैरासिटिक दवा है। इसका उपयोग खुजली के इलाज के लिए किया जाता है, एक ऐसी स्थिति जहां छोटे कीड़े आपकी त्वचा को संक्रमित और परेशान करते हैं। यह दवा कीड़े यानी कि माइट्स और उनके अंडों को मारकर काम करती है। आपका डॉक्टर समझाएगा कि Perlyn Lotion का उपयोग कैसे करें और आपको कितनी ज़रूरत है। यह सुनिश्चित करने के लिए कि आप इसका सही उपयोग कर रहे हैं, दवा के साथ आने वाले निर्देशों को पढ़ें। इसे इस्तेमाल करने से पहले आपकी त्वचा साफ, सूखी और ठंडी होनी चाहिए। इस दवा का उपयोग करने के आठ चौदह घंटे बाद आपके पूरे शरीर को अच्छी तरह से धोना चाहिए। अधिकांश लोगों को अपनी स्थिति का इलाज करने के लिए केवल एक बार इसका उपयोग करने की आवश्यकता होती है, लेकिन यदि दूसरे आवेदन की आवश्यकता है तो कम से कम सात दिन प्रतीक्षा करें। कभी-कभी खुजली के इलाज के बाद कुछ हफ्तों तक खुजली हो सकती है। यह शायद मृत घुन के लिए एक एलर्जी प्रतिक्रिया है और यह संकेत नहीं है कि उपचार विफल हो गया है। सबसे आम Side effects में हल्की जलन, चुभन या झुनझुनी शामिल होती है जहां दवा लगाई जाती है। अधिकांश दुष्प्रभाव आमतौर पर हल्के होते हैं और हर कोई उन्हें प्राप्त नहीं करता है। इसका उपयोग करने से पहले अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या आपको त्वचा की कोई समस्या है या दवाओं, भोजन या अन्य पदार्थों से एलर्जी है या यदि आपको अस्थमा है। हालांकि इस दवा को आमतौर पर सुरक्षित माना जाता है, अगर आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो आपको अपने डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।